MCX पर अगर सुमित आप नजर ढाल सकें, देखिए 9% का OIS में जुड़ा है, 3% नीचे खुला है स्टॉक, यहां पर दबाव है, क्या मंदी की ट्रेड में बैठेंगे? 9.45 के आसपा स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है, और स्टॉक के अंदर नीचे में 9.35 का सपोर्ट है, तो 9.35 का लेवल टूटने के बाद एक दबाव देखने को मिल सकता है, जिसमें 910 रुपे तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, मैं जो भी लेवल बता रहा हूं, वो सारे स सपोर्ट लेवल से फ्यूचर्स में ये डिसकांट में ट्रेड कर रहा है, शायर फ्यूचर में अल्रडी ये 9.35 के नीचे है, तो मैंने अभी जो लेवल दिया, सपोर्ट लेवल वो स्पोर्ट का है, 9.35 का लेवल टूटने के बाद स्टॉक में गिरावट बढ़ेगी और नीचे में 910 से 900 रुपे तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, तो बाइंग अवाइड करनी है, 9.45, 9.50 के आसपास इसमें एक पर सेल का ट्रेड लिया जा सकता है, और 9.65 का लगाए स्टॉक लेवल टूटने के बाद 910 रुपे तक के लेवल M6 में देखने को मिल सकते हैं नीचे में भी आ दोटने के बाद सबस्टीकम के बादय के बादyम के लigns वाज मता हैं, जीप बादिटे हैं, बादपस क्वेजश स करकी घएर लाद सकते हैं, बादी जए सकते हैं.